Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो मैं आज कुछ कोरोना के ऊपर आप लोगों को अपडेट देने आया हूँ। तो मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, मैं 10 मिनट लूँगा ज़्यादा से ज़्यादा, और बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं बताने वाला हूँ जो आपको बहुत काम आने वाला है। तो ध्यान से सुनिएगा इस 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 वीडियो को, और हो सके तो कहीं नोट डाउन करके भी रखिएगा या फिर इस वीडियो को सेव करके रखिएगा। तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ फिर। तो जैसे कि आप लोग न्यूज़ में देखे होंगे कि अमिताभ बच्चन का फैमिली, अभिषेक बच्चन, ऐश्वर्या राय, उनका डॉटर, सबको कोरोना पॉजिटिव आया है। न्यूज़ में तो आप सुने होंगे, क्योंकि न्यूज़ वालों को और कोई अभी न्यूज़ है नहीं फ़िलहाल, यही सब ब्रेकिंग न्यूज़ है उन लोगों के लिए। तो आप सब न्यूज़ में सुन रहे होंगे ये बात। तो कहीं ना कहीं हमारे दिमाग में ये लगता होगा कि जब इतने बड़े फैमिली, इतने बड़े सुपरस्टार को ये हो सकता है तो आम आदमी क्या इससे सेफ़ है? बहुत जन के दिमाग में होता होगा, और बहुत जन ये भी सोचते होंगे जब उनको हो गया तो फिर हम क्या है, तो हम रिलैक्स होके रहे, जैसा होगा देखा जाएगा, ये सोचते होंगे। बट एक बात मैं आपको बताता हूँ, they are public, like they are public people. उन लोगों को लोगों से मिलना, उठना बैठना हमेशा करना पड़ता है, और उनके लोग घर में भी बहुत सारे लोग काम करते हैं। तो हो सकता है कि बाहर से इन्फेक्शन उसके घर में किसी लोगों के थ्रू आए हैं जो उनके घर में काम करता है, तो इसके वजह से उन लोग इन्फेक्टेड हुए होंगे, या फिर उन लोग बाहर गए होंगे, क्योंकि उन लोगों को हमेशा अपने फुल फिल्म ये सब काम के चक्कर में लोगों से मिलना आना जाना रहता ही हमेशा। तो क्या रीज़न है वो उन लोग को ही पता होगा। तो मैं बस यही बोल रहा हूँ कि अगर हमारे दिमाग में ये बैठ रहा है अभी कि जब इतने बड़े लोगों को हो सकता है तो हम लोग फिर कैसे सेफ़ हैं, तो हम आपको बताते हैं कि हम लोग सेफ़ हैं और रह सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हमें कुछ काम हमें ज़रूर से पहले से करके रखना पड़ता है। तो जिनमें से मैं चार पांच पॉइंट आप लोगों को बताता हूँ। अगर ये प्रिपरेशन आप लेके रखोगे तो बोलते हैं ना, अगर आप प्रिपेयर रहोगे किसी चीज़ के लिए तो आपको एक कॉन्फिडेंस आएगा। तो वो कॉन्फिडेंस लाने के लिए आपको प्रिपरेशन करना ज़रूरी है, और प्रिपरेशन कैसे करना है मैं आप लोगों को अब बताने जा रहा हूँ। क्योंकि मैं जब बैठ के सोच रहा था अगर ये कोरोना भगवान ना करे अगर मुझे हुआ या फिर मेरे जान पहचान वाले किसी को हुआ तो कैसे इससे डील करना है, तो फिर मैं बैठ के सोचते सोचते बहुत कुछ दिमाग में आया कि ये सब चीज़ मेरे पास होना ज़रूरी है। अगर इससे कोई इन्फेक्टेड होता है तो तो क्या होगा, एक मेंटल सपोर्ट रहेगा, आप टेंशन फ्री होके आप अपने शरीर पे ध्यान दे सकते हो। तो चलिए पहला पॉइंट पहला पॉइंट ये है कि अगर आप जैसे कि मम्मी या बहन कोई भी घर में जो है किसी एक जन पे पूरा घर का कुकिंग डिपेंडेंट है, तो ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट टाइम है कि आप लोग सबको कुकिंग सीख के रखिए। मिनिमम कुकिंग जो आपको एक अच्छा खाना, मतलब खाने लायक खाना बनाने में हेल्प करे, क्योंकि अगर वो वो इंसान, वो व्यक्ति को होता है जो पूरे घर का खाना बनाता है या फिर एक फैमिली में खाना बनाता है, देन क्योंकि इस बीमारी में जैसा मैं वीडियो देखा हूँ, लोगों से बात किया हूँ, मेरे अपने दोस्त के कज़न को हुआ है, मेरे दोस्त के पापा को हुआ है, तो दे रिकवर्ड इट. तो जैसा कि अगर आपका खाना पीना सही होगा तो आपका इम्यून अच्छा रहेगा। तो अगर आपको कुकिंग नहीं आता है तो ये हाई टाइम है कि आपको अभी कुकिंग थोड़ा बहुत सीख के रखना ज़रूरी है, क्योंकि अगर घर में जो खाना बनाते हैं उनको हो गया तो वो कुकिंग करने के हालत में नहीं रहेंगे। अगर फिर ऐसा रहा तो इस, ये वायरस और भी स्प्रेड हो सकता है, और अगर नहीं तो उनको फिर सरकारी जो लोग हैं वो लेके जा सकते हैं हॉस्पिटल में क्वारंटाइन करने के लिए, पर घर में कोई नहीं रहेगा खाना बनाने के लिए। तो मिनिमम आपको अभी खाना बनाना आना चाहिए, नहीं आता है तो अभी आप सीख लीजिए। अगर घर में आपके आपके अलावा कोई और नहीं है, आपके हस्बैंड होंगे उनको आता है तो बहुत अच्छी बात है। अगर कोई आपके बच्चे हैं घर पे जिनका उम्र कम से कम किचन में कुछ बनाने लायक है तो ज़रूर से उसको सिखा के रखिए कुछ, क्योंकि ये समय का डिमांड है कि सबको खाना बनाना अभी मिनिमम आना चाहिए। ये हो गया पहला जो आपको ध्यान में रखना है। तो दूसरा नंबर, जब जैसे कि मैं अपने व्लॉग में पहले बता चुका हूँ कि अगर आपके घर दो टू थ्री बी एच के का है तो एक रूम आप सेपरेट करके रख दो। अगर भगवान न करे किसी को कोरोना हुआ या फिर कोई भी बीमारी हुआ तो आप उसको उस रूम में अलग से रख सकते हो ताकि वो स्प्रेड ना करे और लोगों में, एक आइसोलेशन जैसा वार्ड बना के आप रख सकते हो। बट जब आप ऐसा करोगे तो आप उसको एक, एक रूम अलग से करके रख दिए, बट आप एक काम करो, आप उसमें जाके एक दिन रहो। ये ये थोड़ा वियर्ड सा तरीका है, बट मैं इसको पे बहुत सोचा हूँ कि ये तरीका कितना इफेक्टिव है। तो आप जब एक दिन रहोगे तो आपको पता चलेगा कि एक से ज़्यादा दिन रहने के लिए आपको क्या-क्या इंपॉर्टेंट सामान की ज़रूरत है। क्योंकि आप एक तो रूम बना के रख दियो बट आपको पता ही नहीं है कि आपको क्या-क्या ज़रूरत है। अगर किसी को कोरोना भगवान ना करे हुआ तो आपको क्या-क्या ज़रूरी है, क्योंकि आपको एकदम आइसोलेशन में रहना पड़ेगा। तो अगर आप घर पर रहते हो तो एक आपको पॉजिटिविटी आता है, क्योंकि आप, आपको पता है घर पे लोग हैं जो कुछ हो तो इमरजेंसी में ध्यान रख सकते हैं। बट यही आप अगर हॉस्पिटल में जाके रहोगे तो वहाँ पर ऐसे और भी मरीज पड़े मिलेंगे और एक डिप्रेशन में इंसान जाने लगता है, क्योंकि सब, सब रोते हैं, सब अपने मतलब हेल्थ के लिए सब वरीड होते हैं। तो जहाँ चिंता ज़्यादा आने लगता है वहाँ पर इंसान सफोकेटिंग होने लगता है। और बीमारी पता है आपको डील करने के लिए आपको पहले अंदर से आपको स्ट्रांग होना पड़ेगा। तो जब आप एक रूम में रहोगे तब आपको पता चलेगा कि आपको क्या-क्या आइटम ज़रूरत है। जैसे कि मैं कुछ आइटम लिस्ट डाउन करके रखा हूँ कि अगर किसी को हुआ तो ये इंपॉर्टेंट होगा मेरे लिए, अगर मुझे भी कभी ऐसा हुआ तो मेरे लिए आइटम इंपॉर्टेंट होगा मेरे लिए, तो मैं इसको लिख के रखा हूँ। जैसे कि तो कम से कम आपके पास चार से पाँच जो मास्क होता है एन नाइन्टी फाइव मास्क या जो भी आप जिसको आप नोज़ कवर करके रख सकते हो वो मास्क होना ज़रूरी है आपके पास। उसके बाद आपके पास होना है तीन से चार टावल होना ज़रूरी है। आपके पास दो से तीन बेडशीट होना ज़रूरी है, क्योंकि आप बार बार चेंज करने या फिर धोने के लिए बाहर नहीं आ सकते, आपको सब कुछ उसी रूम के अंदर करना पड़ेगा। तो चार से पाँच, तीन, दो से तीन आपके पास पिलो कवर होना चाहिए।
प्लस आपके पास अगर वॉशरूम में शावर है वेल एंड गुड, नहीं तो बाल्टी मग तो ये तो ज़रूरी होता है। प्लस सोप, सोप वो नहीं कि लक्स साबुन या फिर आप कोई भी मस्त वो क्या बोलते हैं खुशबूदार साबुन लेके आगे, नहीं, ये एक सोप जो होता है ये होना चाहिए आपको जर्म्स जो क्लीन करता है, जैसे कि हो गया लाइफ बॉय या डिटॉल, ये सब साबुन आप यूज़ कीजिए, ये सब आप रखे रखे रहिए। उसके बाद होता है इंपॉर्टेंट चीज़ होता है तो रूम फ्रेशनर। जो रूम फ्रेशनर हम लोग यूज़ करते हैं वो स्मेल वाला वो नहीं, एक आता है डिटॉल या फिर कोई भी एंटीबैक्टीरियल जो होता है रूम फ्रेशनर, वो आप एक, एक से दो अपने पास रखो अभी इस टाइम के लिए, क्योंकि आपके अंदर आप जब रूम में रहोगे तो आप उसको रूम का एयर माहौल जो होता है हवा, उसको क्लीन करने का काम आ सकता है। प्लस आपको अभी चाहिए होगा पानी का बॉटल चार से पाँच, क्योंकि चार से पाँच पानी का बॉटल मतलब पाँच से सात लीटर कम से कम पानी आपको चाहिए होगा, क्योंकि ये समर का टाइम है और समर के टाइम प्यास ज़्यादा लगता है, तो इतना कैरी करने के लिए आपके पास बॉटल होना चाहिए। और उसको गर्म करने के लिए आपके पास जो इंडक्शन कुक होता है, इंडक्शन जिसमें आप पैन गर्म करते हो या पानी गर्म करते हो, वो एक होना ज़रूरी है इस टाइम में, क्योंकि आप रूम से बाहर नहीं आ सकते। प्लस आपके पास एक वाटर वेपर होना चाहिए, जो एक मशीन होता है ना, आप कोई भी ऑनलाइन साइट में जाओगे दो सौ तीन सौ रुपये में आ जाएगा, जो आपको मतलब पानी डालोगे उसमें वो वेपर बनेगा, क्योंकि जो नोजल्स है वो क्लीन करने का काम आता है उसमें, वो आपको रिलैक्स करता है, वो एक ज़रूरी है। प्लस आपको एक इम्यून बूस्टर, आयुर्वेदिक जो भी इम्यून बूस्टर, या फिर घर पे आप अभी इम्यून बूस्ट इम्यून बूस्टर का ज़रा काढ़ा पी सकते हो, तो ये एक एक पाउडर भी मिलता है जहाँ तक मैं देखा हूँ, आप उसको बॉयल करके आप पियो, वो बहुत ज़रूरी है। प्लस प्लस जेनेरिक मेडिसिन, जैसे बुखार का हो गया, ये सब जेनेरिक मेडिसिन अभी आपके घर में होना ज़रूरी है। प्लस आपके पास अभी चार से पाँच दिन का ड्रेस, क्लीन ड्रेस होना ज़रूरी है जो आप रख सकते हो। देखो ये सब जो सामान, ये सब जो आइटम्स मैं बोल रहा हूँ ना, ये आपका डेली यूज़ में आएगा। तो अगर आपको इमरजेंसी में अगर कुछ ऐसा नहीं हुआ, वेल भगवान की दया से सब कुछ सही रहा, किसी को कुछ नहीं हुआ, तो आप बाद में आप अपने लिए यूज़ कर सकते हो इसको, अपने फैमिली में आप रीयूज़ कर सकते हो, या ऐसा कोई भी आइटम जो आपको फेंकना पड़ेगा बाहर। तो अगर ये आप करके रखोगे ना तो एक मेंटल सेटिस्फैक्शन आपको रहेगा कि चलो अब हम प्रिपेयर हैं। अब इसका मतलब ये नहीं होता कि आप प्रिपेयर हैं तो अब बस आप खुले आम बाहर जाओ, खुले आम बाहर घूमो, कि कोरोना को घर बुला के लेके नहीं आना है। आप उसको हो सके तो जितना दूर रहो उतना अच्छा है। आपको बाहर जाना, लोगों से मिलना, डिस्टेंस मेंटेन करना, सॉरी डिस्टेंस नहीं मेंटेन करना, ये सब आपको नहीं करना है अभी। जितना हो सके घर पे रहना है, लोगों से कम मिलना है अभी, ये समय का डिमांड है। तो अगर आप प्रिपरेशन लेके रहो, लेके रखे हो और आपके पास ये सब आइटम है, तो आप एक मेंटली आपको एक सेटिस्फैक्शन रहेगा कि चलो मेरे पास हर वो आइटम है कि अगर कोई मुसीबत आए तो मुझे कहीं सोचना नहीं पड़ेगा कि अब मैं क्या करूँ, अब अब मैं क्या लूँ, क्या लाऊँ, क्या खिलाऊँ, क्या रखूँ। ये सब आपके पास ऑलरेडी एक सेटअप बन के रखा हुआ है।
और, और तीसरी चीज़ मैं ये बोलूँगा कि जो छोटे छोटे साग सब्जी है ना, जैसे कि हो गया मिंट हो गया या फिर पुदीना हो गया, धनिया हो गया, ये कुकिंग से रिलेटेड बात है। और जैसे टमाटो हो गया, चिली हो गया, ये सब आपको रोज़ यूज़ करना पड़ता है। तो आप हो सकता है दो दिन में ये ख़राब हो जाता है तो आपको बाहर जाना पड़ता है लेके आने के लिए छोटे छोटे ये सामान। तो इससे बेटर है कि आप घर में अभी उगाना स्टार्ट करो, छोटे छोटे पॉट में मिलता है उसमें आप उगाओ, आप घर में रखो, कम से कम प्लांट घर में रहेगा तो आपका अनसाइड का जो एयर है उसका क्वालिटी भी इम्प्रूव होगा। प्लस आपको बार बार बाहर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। अभी तो फ़िलहाल सबके घर में फ्रिज है, बट अगर फिर भी फ्रिज में आप कितना दिन रखोगे एक सामान को, टमाटो, धनिया, पुदीना, ये एक सप्ताह से ज़्यादा नहीं टिकता है। तो आप अगर घर में इसको उगाओगे तो आप जितना चाहे यूज़ कर सकते हो, उसको आपको बाहर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। अगर आप सीड्स को सही से आप ला के रखते हो एक क्वांटिटी में। गला सूख गया। और अभी मैं बोलूँगा कि जितने भी आपके फ्रेंड्स हैं, रिलेटिव्स हैं, प्लीज़, क्योंकि अभी टाइम है जहाँ आपको एक दूसरे का हेल्प करना है, ना कि एक दूसरे से। देखो बहुत फैमिली में ऐसा होता है, बट अभी लड़ने झगड़ने का टाइम ज़िंदगी में बहुत मिलेगा, ज़िंदा रहोगे तो बहुत कर पाओगे। तो अभी ये सबको मिल के रहने का है, क्योंकि ये ये टाइम का डिमांड है। क्योंकि अगर आपको कुछ होता है, होने के बाद आपको रियलाइज़ होगा कि काश मेरे साथ कोई होता। तो अभी सबको मिल के रहना है और एक दूसरे का हेल्प करना है। हर फैमिली एक जैसा नहीं होता है, एग्री, बट जितना हो सके आप एक दूसरे के कॉन्टैक्ट में रहो ताकि कोई भी मुसीबत आ सके तो आप अवेलेबल रहो हेल्प करने के लिए। तो ये सब जो है तरीका है कि आप कैसे प्रिपेयर रह सकते हो। और एक होता है ना कि मेंटल सेटिस्फैक्शन आपके पास रहेगा कि चलो मेरे पास है सब कुछ, सब अवेलेबल सामान है, क्योंकि अभी पास टाइम है आपके पास, आप सब कुछ खरीद सकते हो, सब कुछ ले के रख सकते हो। तो ये ये व्लॉग में मैं इतना ही बताना चाहता था आप लोगों को, ताकि आप लोग भी तैयार होकर रह सको, क्योंकि आठ लाख से प्लस केसेस आ चुके हैं और तीन दिन के अंदर सात से आठ लाख केसेस, माने एक लाख का जंप तीन दिन का अंदर हुआ है। तो समझ सकते हो कितना तेज़ी से ये वायरस स्प्रेड हो रहा है। मरने की संख्या कम है, बट लोग मर रहे हैं, तो कौन मरेगा कौन जिएगा ये आपका हेल्थ कंडीशन पे डिपेंड करता है, प्लस आप किस तरीके से प्रिकॉशंस लेते हैं। तो ये एक बहुत क्वेश्चन मार्क है। तो आप जितना प्रिपेयर रहोगे, जितना एक्टिव रहोगे, जितना फोकस रहोगे, आपके और फैमिली के लिए उतना अच्छा रहेगा। तो बस मैं अगर ये वीडियो में आपको थोड़ा सा भी कुछ भी इंफॉर्मेटिव लगा तो आपके काम आ सकता है, तो प्लीज़ इसको ज़रूर से कीजिएगा, क्योंकि मैं भी सोच रहा हूँ कि मैं भी अब तैयारी करूँ। हालांकि यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया में उतने केसेस पहले जितने आते थे उससे ज़्यादा ही आ रहे हैं number of cases, but strict lockdown है और लोग बहुत अच्छे से पालन कर रहे हैं। तो अगर केस ज़्यादा बढ़ता है तो ऑब्वियसली मैं भी ये सब चीज़ों का तैयार करके रखूँगा अपने लिए। जो भी मेरे फ्रेंड्स ये वीडियो देख रहे हैं प्लीज़ शेयर कीजिएगा, क्योंकि मुझे लगता है कि ये इन्फॉर्मेटिव है और ये काम आ सकता है। तो चलिए फिर मैं आप लोगों से मिलता हूँ मैं अपने नेक्स्ट ब्लॉग पे। तब तक के लिए tata, bye bye, take care, good night, bye.